तो दोस्तों नमस्कार, आप ये जो पेंटिंग देख रहे हैं इसकी कीमत 20 करोड़ रुपए है। लेकिन आप ये सोच रहे होंगे ये पेंटिंग तो मैं फ्री में बना लूं, लेकिन दुनिया के बड़े बड़े लोग इस पेंटिंग को करोड़ों में खरीदते हैं। लेकिन आप ये भी सोच रहे होंगे कि इतने बड़े बड़े अमीर आदमी ना समझ तो है नहीं, इतना बड़ा Business चला रहे हैं, लेकिन इस, इस पेंटिंग को इतने इतने महंगे महंगे दामों में क्यों खरीद रहे हैं। तो आज का वीडियो खत्म होते होते आपके सामने से ही सारा रहस्य खुल जाएगा। तो हम बात कर रहे हैं इंडिया की। इंडिया में एक सौ बत्तीस करोड़ की जनसंख्या है, जिसमें ओनली six point two five percent जो है ना लोग टैक्स पे करते हैं। वही अमेरिका में 45% जनसंख्या जो है वो टैक्स पे करती है। अगर मैं आपको बोलूं दुनिया के बड़े बड़े लोग मार्क जुकरबर्ग, एलन मस्क और डोनाल्ड ट्रंप जैसे लोग कोई भी गवर्नमेंट को कोई भी टैक्स नहीं पे करते हैं, तो ये बात सुन के शायद आप हैरान हो जाओगे। वही एक आम आदमी जो सैलरी कमा के लाता है उसको गवर्नमेंट को 20 से 30% पे करना पड़ता है। तो आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं बिना गवर्नमेंट को टैक्स पे किए किस तरीके से अपने Business को चलाते हैं। तो दोस्तों इस सारे प्रोसेस को समझने के लिए हमें टैक्स सिस्टम को समझना पड़ेगा। इंडिया में तीन तरीके के टैक्स होते हैं। सबसे पहला होता है इनकम टैक्स, दूसरा होता है प्रॉपर्टी टैक्स, तीसरा होता है कॉर्पोरेट टैक्स। इनकम टैक्स का मतलब है जो भी आपकी इनकम हुई है उसके ऊपर आपको टैक्स देना है। और प्रॉपर्टी टैक्स वो होता है कि आपने कोई प्रॉपर्टी एक लाख रुपए की खरीदी और आने वाले पांच साल के बाद में आपने उसको दस लाख रुपए का बेच दिया, इसके बीच में आपको नौ लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ। जो नौ लाख रुपए का प्रॉफिट होगा उसके ऊपर गवर्नमेंट को आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। तो ये हो गया आपका प्रॉपर्टी टैक्स। इसके बाद आता है कॉर्पोरेट टैक्स। कॉर्पोरेट जो भी Business करती है उससे उसको जो भी प्रॉफिट होता है उसके ऊपर गवर्नमेंट को उसको टैक्स देना पड़ता है। और हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में गवर्नमेंट को अलग अलग तरीके के टैक्सेस पे करते रहते हैं। हम कुछ भी खरीदते हैं हर चीज पे गवर्नमेंट का टैक्स होता है। अगर एफएमसीजी प्रोडक्ट है तो उस पर एक डिफरेंट तरीके का टैक्स होगा, आप मशीनरी खरीदोगे उसके ऊपर डिफरेंट तरीके का टैक्स होगा। इसका मतलब यह है कि आपके इनकम के अलावा भी गवर्नमेंट को अलग अलग तरीके के बहुत सारे टैक्सेस को पे करना पड़ता है। एक सैलरीड पर्सन को जब भी सैलरी रिसीव होती है उसको पहले से ही टैक्स कट करके मिलती है। और वही एक बिजनेसमैन जब पूरे साल Business करता है उसके बाद में उसको जो भी उसकी कमाई होती है उसका टैक्स गवर्नमेंट को पे करना होता है। तो यहाँ पर बात आ जाती है एक बिजनेसमैन टैक्स बचाता कैसे है, और सारा प्रोसेस लीगल होता है। टैक्स बचाने के दो ही तरीके होते हैं, या तो टैक्स की चोरी की जाए या टैक्स की सेविंग की जाए। अब बेचारा एक जॉब वाला तो टैक्स सेविंग कर नहीं सकता, क्योंकि जब उसके पास सैलरी आएगी उसका टैक्स पहले से कटा होगा। वही एक बिजनेसमैन जब पूरे साल अपना Business कर लेता है उसके बाद उसको अपनी इनकम शेयर करनी होती है, उसके ऊपर उसको टैक्स देना होता है। और इसी के बाद शुरू होता है पूरा खेल टैक्स बचाने का। तो एक Business ऑनर टैक्स बचाने के लिए अपना जितना भी खर्चा होता है वो सारा कंपनी के अकाउंट में करता है। अगर उसको कोई प्रॉपर्टी खरीदनी है तो वो कंपनी के नाम से खरीदी जाएगी, अगर उसको कोई गाड़ी खरीदनी है तो कंपनी के नाम से खरीदनी जाएगी। इसका मतलब हुआ कि जितने भी खर्चे हुए कंपनी के अकाउंट में हुए और उसने कंपनी से कोई भी सैलरी नहीं ली, तो जब उसके पास कोई कमाई नहीं हुई तो उसको उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं देना। इसके अलावा अगर इनको किसी कंपनी से पैसा लेना होता तो वो उसको शेयर के मोड में लेते हैं। शेयर कभी भी इनकम के मोड में नहीं आता है। अगर वो कोई भी प्रॉपर्टी खरीदते हैं उसको ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट कम बुक्स में दिखाते हैं।
इसके अलावा अगर उनको कंपनी से किसी भी तरीके की इनकम चाहिए होती है तो वो कंपनी के शेयर्स ले लेते हैं, उन शेयर्स को बैंक के पास गिरवी रख देते हैं और बैंक से लोन ले लेते हैं। इस तरीके से उनकी कमाई लीगल हो जाती है, जिसके ऊपर उनको कोई टैक्स नहीं पड़ता है। और लोन लिए हुए पैसे से वो घर, मकान और गाड़ी कुछ भी खरीद सकते हैं। और थोड़े दिन के बाद इन शेयर्स की जब कीमत बढ़ जाती है तो उसी पैसे से इस लोन को चुका के हिसाब बराबर कर दिया जाता है। इसके बाद जो दूसरा तरीका आता है वो चैरिटी का। दुनिया की जितनी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं सबकी अपनी एक चैरिटी चलती है। चैरिटीज़ का मतलब अगर आपने किसी चैरिटी को कुछ दान दिया तो आपको उसके ऊपर टैक्स देना नहीं पड़ेगा। सपोज किसी कंपनी ने एक लाख रुपए के शेयर खरीदे, आने वाले टाइम पे वो शेयर सौ करोड़ रुपए के हो गए और वही सौ करोड़ को अगर वो किसी चैरिटी को दान दे देते हैं तो उनको उसके ऊपर कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। इस वीडियो में मैं किसी बिजनेसमैन का नाम नहीं लेना चाहता हूँ। बहुत सारे बिजनेसमैन ऐसे हैं जिनके पास में तीन तीन चार चार तरीके की चैरिटीज हैं। इसका मतलब वो अपनी कंपनी का पैसा उठा के उन चैरिटीज को दान दे देते हैं। सपोज बेटे के पास में जो चैरिटी है और उसका फादर अपने Business से उस चैरिटी को दान दे देता है तो उसको उसके ऊपर कोई भी टैक्स पे नहीं करना नहीं पड़ेगा और वो उस अमाउंट का ट्वेंटी से थर्टी परसेंट बचा लेता है। तो दोस्तों आ जाते हैं पेंटिंग वाली बात पे। जो जो पेंटिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ, अगर मैं आपको बोलूँ इस पेंटिंग की कीमत बीस करोड़ रुपए है तो आप बोलोगे शायद इस पेंटिंग को मैं फ्री में ना दूँ। लेकिन दुनिया के बड़े बड़े Business इस तरीके की पेंटिंग को इतने महंगे महंगे खरीदते क्यों हैं? वो इस तरीके की पेंटिंग को एक करोड़ रुपए की खरीदते हैं और म्यूजियम में रखने के बाद में उसकी कीमत को बीस करोड़ रुपए तक पहुंचा देते हैं। उसके बाद में उसी पेंटिंग को वो दान दे देते हैं। इसका मतलब उन्होंने बीस करोड़ रुपए का दान दे दिया, जिस पर वो फिफ्टी परसेंट लेके हंड्रेड परसेंट तक का टैक्स बेनिफिट लेते हैं और अपनी इनकम का कोई भी पैसा उन्हें गवर्नमेंट को एज ए टैक्स नहीं देना पड़ता है। तो दोस्तों इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ, Business करो, Business के तरीकों को समझो और अमीर बनो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.